Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है इस ब्यूटीफुल से Party wear hair band का। तो चलिए ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेना है आपको इस तरीके का hair band. यहाँ पे मैंने देखिए एक इंच वाला hair band यूज़ किया है। उसके बाद हम ये लेंगे स्ट्रिप। तो देखिए इसकी जो चौड़ाई है ना वो मैंने रखी है दो इंच और इसकी जो लंबाई है ना वो हमने रखी है सत्रह इंच, ठीक है। फिर हम क्या करेंगे, hair band लेंगे, उसके नीचे तरफ यहाँ पे लगाएंगे हम बी सिक्स थाउजेंड ग्लू का यूज़ किया है मैंने। अब हम ये कपड़ा लेंगे, इसकी जो सीधी साइड है वो आपको ऊपर की तरफ रखनी है और उल्टी साइड है वो हमको चिपकानी है। तो इस तरीके से हम इस पे ग्लू लगाते जाएंगे और इस कपड़े को चिपकाते जाएंगे। मैंने यहाँ पे जो ग्लू यूज़ किया है वो बी सिक्स थाउजेंड है। आप ग्लू गन की हेल्प से भी इस तरीके से चिपका सकते हैं। तो इस तरीके से हम थोड़ा-थोड़ा ग्लू लगाते जाएंगे और जो स्ट्रिप है उसे चिपकाते जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने नीचे तरफ पूरा चिपका लिया है। अब ऊपर भी जैसे हमने नीचे चिपकाया था ना, सेम हम ऊपर ऐसे ही चिपकाएंगे, ग्लू लगाते जाएंगे। जो hair band है उसको हम इस तरीके से ऐसे कवर करते जाएंगे। यहाँ पे जो मेरा hair band था उसकी जो चौड़ाई थी वो एक इंच थी और जो कपड़ा था उसकी जो विड्थ थी वो दो इंच थी। तो आप इस तरीके से किसी भी टाइप के hair band, यानी जो hair band अढ़ाई इंच के आते हैं या डेढ़ इंच के आते हैं, उन्हें आराम से आप बना सकते हैं। जितना आपकी hair band की जो विड्थ है उसका आपको डबल कपड़ा ले लेना है, बस आप इतना कर लीजिए। अब जो एक्स्ट्रा में हमारा कपड़ा है ना, हम उसको दोनों तरफ काट के इस तरीके से देखिए हम दोनों तरफ ट्रिम करके उसे अलग कर देंगे। तो ये देखिए ये हमारा बेस बन गया है इस तरीके से ये। अब हम करेंगे इसे साइड। अब हम लेंगे ये दूसरा कपड़ा। मैंने यहाँ पे जो यूज़ किया है वो साटिन का कपड़ा है। देखिए इसकी जो चौड़ाई रखी है ना मैंने वो थ्री पॉइंट टू इंच है। ओके, आप साढ़े तीन के करीब इतनी रख सकते हैं। ओके, अब और देखिए ये अट्ठारह इंच है और आप चाहें तो इसे तीन इंच भी रख सकते हैं। अब आपको इस तरीके से ऐसे इसको फोल्ड करना है और पूरे पे यहाँ पे स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने स्टिच कर लिया है। अब मैं क्या करूँगी, इसके एक एंड पे पिन लगाऊंगी और पिन लगा के यहाँ पे इसको फटाफट मैं सीधा कर लूँगी।
तो देखिए इस तरीके से मैंने सीधा कर लिया है। अब हमको क्या करना है, जहाँ पे सिलाई हुई है ना उस साइड को ऐसे ऊपर रख के इसके ऊपर आपको प्रेस कर ली है। प्रेस बहुत ज़रूरी है क्योंकि प्रेस करने से जो हमारी सिलाई है वो सेट हो जाती है और हमारा जो कपड़ा है वो भी एकदम सेट हो जाता है। तो इस तरीके से हम फटाफट इस सारे पे यानी दोनों तरफ आगे और पीछे की तरफ ऐसे प्रेस कर लेंगे। तो ये हमने इस पूरे पे कर लिया है प्रेस। अब इसे भी करेंगे साइड। अब ये स्ट्रिप लेंगे। देखिए इसकी जो चौड़ाई है ना वो डेढ़ इंच की है और इसकी जो लंबाई है वो देखिए वो भी अठारह इंच की है। ओके, अब आपको क्या करना है, इस स्ट्रिप को ऐसे लेना है और इस तरीके से ऐसे, ठीक है, फोल्ड करके पूरा स्टिच कर लेना है। तो देखिए मैंने पूरी स्टिच कर ली है। अब हम स्पिन लगाएंगे और इसे भी फटाफट सीधा कर लेंगे। मैंने यहाँ पे जो कपड़ा लिया है वो ग्लिटर वाला कपड़ा है। अगर आपके पास कोई ऐसा कपड़ा ना हो तो आप दूसरे रंग का यानी येलो कलर या फिर किसी भी और कलर का प्रिंटेड कपड़ा ले लीजिए या फिर प्लेन किसी भी कलर का कपड़ा ले लीजिए तो भी hair band बहुत ब्यूटीफुल बनता है। तो इस तरीके से हम इसे फटाफट सीधा कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने पूरा थोड़ा इसकी जो विड्थ है वो कम है तो सीधा होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम जाती है। तो देखिए हमने स्टिच इसे सीधा कर लिया है। स्टिच वाली साइड ऐसे ऊपर रखेंगे और इसकी मेन साइड है। अब हमने जो पहले फैब्रिक स्टिच किया था उसको लेंगे, ठीक है। फिर इसके मिड में इसे इस तरीके से ऐसे रखना है और इसके ऊपर आपको क्या करना है, पूरे पे आपको मशीन लगा लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे मशीन लगा ली है। अब हमने जो इसका बेस बनाया था वो लेंगे। इस तरीके से देखिए ऐसे, इस तरीके से ऐसे हम यहाँ पे नीचे गठान बनाएंगे। तो आपको देखिए एक पट्टी को इतने ऐसे आपको मेज़र कर लेना है कि आपको गठान कहाँ लगानी है जो लगाएंगे हम। फिर इस तरीके से स्ट्रिप लेनी है और उसको देखिए ऐसे सीधी ही करके हमें दूसरी साइड से ऐसे निकाल देनी है, ठीक है। इस तरीके से हम इसमें एक नोट बन, बना देंगे। तो देखिए ये यहाँ पे आ रहा है ना इसके एंड पे। अब हम इस तरीके से थोड़ा सा जो हमारी गठान है इसे टाइट करेंगे और इसे मेज़र कर लेंगे। तो देखिए एक तरफ इतना आ रहा है, दूसरी तरफ इतना, तो इस गठान को हम थोड़ा सा खींच लेंगे। तो देखिए अब, अब ये बन चुका है इस तरीके से इसकी जो गठान है वो प्रॉपर। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ग्लू लगा लेंगे और जो हमारी ये स्ट्रिप है इसको चिपका लेंगे। मैंने यहाँ पे इसे चिप ग्लू गन से चिपकाया है। आप चाहें तो भी सिक्स थाउजेंड से चिपका सकते हो। अगर आप इसे नहीं भी चिपकाना चाहते हैं ना तो भी काम चल जाए, क्योंकि हमने जो गठान लगाई है ना उससे ये सेट रहती है। इस तरीके से हम पूरे में ग्लू लगा के इसे चिपका लेंगे। मैंने यहाँ पे जो गठान लगाई है वो साइड में लगाई है, आप चाहें तो बिल्कुल जो मिड में लगाते हैं ना वो भी लगा सकते हैं। तो इस तरीके से मैं नीचे भी पूरा ग्लू लगा के इसे चिपका लूँगी। देखिए इस ये कुछ इस तरीके से बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके एंड में लगाने के लिए रिबन लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे रिबन लिया है। तो इसकी जो मैंने लंबाई रखी है ना वो छः इंच रखी है।
और यहाँ पे जो मैंने रिबन यूज़ किया है वो एक इंच वाला है। अब इसे इस तरीके से ऐसे हमने फोल्ड कर लिया। अब कैंची लेंगे और इसे काट लेंगे। अब हम क्या करेंगे, कैंडल लेंगे और इसके जो दोनों एंड है ना उन्हें सेट कर देंगे, नहीं तो जब हम इसे ग्लू से चिपकाते हैं ना तो इसके एंड खिंच जाते हैं। तो ये हमारे चिपक चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, इसके एंड में बिल्कुल ग्लू लगाएंगे और उसके बाद ये हम लेंगे रिबन और रिबन के इसके ऊपर इस तरीके से ऐसे, यानी सीधा रिबन आपको ऊपर रखना है, सीधी साइड रिबन की, ठीक। अब हम ऐसा ही थोड़ा थोड़ा ग्लू लगाते जाएंगे और इसे चिपकाते जाएंगे। अगर आपके पास रिबन अवेलेबल नहीं है तो आप सिंपल कपड़े की एक स्ट्रिप सिल लीजिए और उसे लगा दीजिएगा। तो इस तरीके से हम इसको थोड़ा आपको खींचते हुए रिबन लगाना है ताकि हमारा जो रिबन है वो नीचे से एकदम सेट हो जाए और जो कपड़े की थिकनेस है वो भी कम हो जाए। अब ये हम इसके नीचे भी ग्लू लगा के एकदम उसको क्लोज कर देंगे। तो ये रिबन लगा लिया, इसे हाथ से थोड़ा सा दबा के आप ध्यान दीजिए कि हाथ ना जल जाए। तो देखिए इस तरीके से ये मैंने एक साइड एक एंड इसका बंद कर लिया है रिबन से। सेम हमने जैसा पहला एंड पे लगाया ना वैसे ही हम दूसरे एंड पे फटाफट रिबन लगा लेंगे। तो देखिए दोनों है एंड पे रिबन लग चुका है। इस तरीके से हमारा ब्यूटीफुल सा हेयरबैंड बन के तैयार है। अगर ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching my channel.